ABC and ADC are two right triangles with hypotenuse AC. Prove that uh, CAD is equal to CBD. ठीक है, ये अपने को दो प्रूफ करना है इक्वल है बोल के। तो व्हाट हैज़ हैपेंड इज़ कि uh, दो उन्होंने राइट uh, ट्रायंगल्स लिए हैं, राइट। uh, तो मान लो ये मेरे पास एक रफ फिगर है, ये मेरी common hypotenuse है AC, ठीक है। तो इसमें से मैंने क्या किया, दो ट्रायंगल्स बनाया, ठीक है। ये common hypotenuse ले रहा हूँ मैं AC, और मैं यहाँ पे दो ट्रायंगल बना रहा हूँ, एक ऊपर एक नीचे, एग्रीड। अब आ, इसको मैं नाम दे देता हूँ, एक ABC है, ये ऊपर वाला ABC कर लेते हैं, ये ADC कर लेते हैं। ये क्या बोल रहे हैं, ये AC hypotenuse है और ये दोनों राइट एंगल ट्रायंगल्स हैं, मतलब यहाँ का एंगल कितना होगा, 90 डिग्री है ना। ये बोल रहे हैं कि राइट ट्रायंगल्स हैं, तो यहाँ पे 90 है, यहाँ पे भी 90 है। Prove that CAD is equal to CBD। क्या प्रूव करना है, CAD, CAD मतलब ये वाला एंगल, ये वाला angle CAD is equal to what, CBD। मतलब यहाँ से हमको एक लाइन खींचना पड़ेगा और यहाँ का एंगल इक्वल बताना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पे हमारे मेन डायग्राम में वो हाईलाइट करूँ कि कौन से दो एंगल्स को इक्वल बताना है, ये वाला और ये वाला, ये दो एंगल्स इक्वल हैं, ऐसा प्रूव करना है। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया कि क्या प्रूव करना है हमको? बस ये प्रूव करना है कि CAD is equal to CBD। तो चलो शुरुआत करते हैं, बहुत डिफिकल्ट टास्क तो नहीं लग रहा। तो हमारी मेन फिगर ऑलरेडी तैयार है, let us start with that. तो सबसे पहला मुझे बताओ, इनका ये राइट एंगल ट्रायंगल्स हैं, है ना, राइट एंगल ट्रायंगल्स हैं, तो यहाँ का एडिशन कितना है, 90 डिग्री है, यहाँ का एंगल भी कितना है, 90 डिग्री है। सो कैन we से कि उनका एडिशन 180 आ रहा है। ठीक है, ये फिगर देखो फॉर your understanding, B और डी 90 डिग्री क्वेश्चन में दिया हुआ है, करेक्ट। तो वो एक हम लोग लॉजिक यूज कर लेंगे। Angle B plus angle D, question में बोला है कि उनका एंगल 90 डिग्री है, तो एडिशन कितना हो जाएगा, angle B plus angle D का 180 हो जाएगा। इसका रीज़न क्या लिखेंगे, ये 90 90 प्लस कैसे, गिवन, गिवन डेटा है ना, तो 180 प्रूव हो गया। अगर ये 180 है तो कैन we से कि ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है फिर, है ना, सर्कल के अंदर है, तो basically can we just say it's a cyclic quadrilateral, definitely है, फाइन। ऊपर से, ऊपर से यहाँ पे ये अपोजिट एंगल्स अभी हमने 180 प्रूव कर दिया है, ये वाला और ये वाला, तो दिस इज साइक्लिक देन, वो भी लिख देते हैं। क्या लिखेंगे, तो तो sum of sum of one pair, sum of one pair of opposite angles, of opposite angles, sum of pair of opposite angles of quadrilateral, of quadrilateral ABCD, ABCD is कितना है भाई? Is 180, is 180 degree. Addition कितना है? 180। तो इसकी वजह से ये जो हमारा A B C A, A D C B है वो क्या हो गया है? It has become a cyclic quadrilateral. A D C B, आप उसको दूसरा मतलब सीक्वेंस आप चेंज कर सकते हो, वैसा कुछ इशू नहीं है, मैंने ऐसा उल्टा गिना। A D C B is a cyclic quadrilateral, is a cyclic quadrilateral. तो साइक्लिक है ये तो प्रूफ कर दिया हमने। आगे देखते हैं। तो साइक्लिक होने की वजह से अभी हम वो सर्कल निकालेंगे, वो जो सर्कल है ना ट्रायंगल के आजू बाजू में, जो समझ में नहीं आ रहा था कि सर्कल कहाँ से आया, तो साइक्लिक प्रूव कर दिया हमने, अपोजिट एंगल्स आर 180। अब डायरेक्टली हम लोग क्या लिख सकते हैं इसकी वजह से, we can write, we draw, we draw a circle, we draw a circle in which, in which we draw a circle in which ABCD is a cyclic quadrilateral, in which ABCD is a cyclic quadrilateral. ठीक है, हमने क्या किया, वो सर्कल निकाला है ना, पहले हमने प्रूव किया कि वो साइक्लिक है, उसके बाद वो सर्कल निकाला है। अब AC तो डायमीटर है, AC तो क्या है, डायमीटर है, सो AC is a diameter. A, AC क्या हो गया अभी, डायमीटर हो गया है ना वो फिगर में। अगर वो डायमीटर है, कॉमन सेंस लगाओ, ठीक है, तो कैन वी से, कैन वी से कि ये जो एंगल्स हैं, ये जो एंगल्स हैं, ये फिगर को ठीक से देखो ज़रा, AC तो डायमीटर है, correct. Now can we say that CAD ये वाला एंगल और CBD ये वाला एंगल दोनों इक्वल है, जो हमको प्रूव करना है। कैसे इक्वल बोल रहे हैं, सेम सेगमेंट में है ना, see they have a same segment, right, तो angles in the same segment are equal. अगर उनके सेगमेंट सेम हो तो फिर उनका एंगल भी कैसा रहता है, इक्वल रहता है। बस आप यही लास्ट में लिख दो, क्या लिखेंगे, angle C, angle C A D and angle C B D are in the same segment, are, are in the same segment, are in the same segment.
सेम सेगमेंट में है। सो सो डायरेक्टली एंगल इक्वल लिख दो, angle CAD is equal to angle CBD, correct, direct equal लिख दो। और रीजन क्या लिखेंगे, angles in the same segment are equal, angles in same segment, angles in same segment are equal, correct. तो हमने प्रूव कर दिया है कि वो दोनों एंगल्स क्या हैं, इक्वल है।